नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम वृत्त से गुजरने वाले गोले का समीकरण ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हमें मान लीजिए कोई SPHERE की इक्वेशन दे रखी है। SPHERE की जनरल इक्वेशन होती है x square plus y square plus z square plus two u x plus two y plus two w z plus d equals to zero, जिसे मैं एस इक्वल टू जीरो से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। एस इक्वल टू जीरो से मतलब है कि हमारी राइट हैंड साइड है वो जीरो होनी चाहिए। अगर मान लो कोई SPHERE की इक्वेशन इस प्रकार हो, x square plus y square plus z square equal to r square, तो इसे मैं एस इक्वल टू जीरो से नहीं लिख पाऊंगा। पहले मुझे आर स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड में लाना पड़ेगा, और अगर मैं आर स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड में लाऊंगा तो मुझे मिलेगा x square plus y square plus z square minus r square equal to zero. तो ये जो हमारी इक्वेशन है, इस इक्वेशन को मैं एस इक्वल टू जीरो से लिख सकता हूँ क्योंकि इसके राइट हैंड साइड में जीरो है। हमें एक प्लेन की जनरल इक्वेशन दे रखी है। प्लेन की इक्वेशन होती है l x plus m y plus n z plus k equal to zero form में होती है। इस प्लेन की इक्वेशन को मैं पी बराबर जीरो से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। इसमें भी हमें ये ध्यान रखना है कि राइट हैंड साइड में जीरो होना चाहिए। मान लीजिए कोई प्लेन की इक्वेशन है x upon a plus y upon b plus z upon c equal to one, तो इस इक्वेशन को मैं पी इक्वल टू जीरो से रिप्रेजेंट नहीं कर पाऊंगा। इसके लिए मुझे पहले लिखना पड़ेगा x upon a plus y upon b plus z upon c minus one equal to zero. ये जो इक्वेशन है ये पी इक्वल टू जीरो को रिप्रेजेंट करती है। तो हमें दो इक्वेशन दे रखी है कि SPHERE की इक्वेशन है एस इक्वल टू जीरो, एक प्लेन की equation P equal to zero. इन दोनों अगर इक्वेशंस को मैं साथ लिखता हूं तो वो सर्किल की इक्वेशन कहलाती है। तो वृत्त एस इक्वल टू जीरो को पी इक्वल टू जीरो से गुजरने वाले गोले का समीकरण, equation of sphere passing through the circle S, circle है वो है S equal to zero comma P equal to zero, और इस सर्किल से अगर मुझे SPHERE की इक्वेशन लिखनी है तो मैं लिखूंगा S plus lambda P equal to zero. इसे अगर हम सोल्व करके देखें तो हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं x square plus y square plus z square plus two u x plus two y plus two w z plus d plus lambda P की वैल्यू लिखी है l x plus m y plus n z plus k equal to zero. सबसे पहले मैं दो घात के पद लिखूंगा, तो मैंने x square plus y square plus z square लिखा, फिर एक घात के पद लिखेंगे तो मैंने एक्स के, वाई के और जेड के पद लिखे, और सबसे लास्ट में मैंने अचर पद लिख दिए। इस समीकरण की हम देखें तो तीन विशेषताएं हैं। पहली विशेषता की बात करें तो ये एक्स वाई जेड में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, द्विघात समीकरण है, क्योंकि इसमें एक्स की भी दो घात है, वाई की भी दो घात है और जेड की भी दो घात है। दूसरी विशेषता है इसमें एक्स स्क्वायर का गुणांक और वाई स्क्वायर का गुणांक और जेड स्क्वायर का गुणांक तीनों बराबर हैं और तीनों एक के बराबर हैं, यानी coefficient of x square equal to coefficient of y square equal to coefficient of z square है। और तीसरी समीकरण की विशेषता है इसमें एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स के जो टर्म्स हैं वो विद्यमान नहीं है। नहीं तो इसमें कहीं एक्स वाई है, नहीं वाई जेड है, नहीं जेड एक्स है।
तो अगर ये तीन विशेषताएं अगर किसी समीकरण की हों तो वो SPHERE की इक्वेशन को रिप्रेजेंट करती है, तो ये इक्वेशन अर्थात ये इक्वेशन SPHERE की इक्वेशन को रिप्रेजेंट कर रही है। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारी समीकरण तीन है, इक्वेशन जो थ्री है, वो लैम्डा के प्रत्येक मान के लिए गोले के समीकरण को निरूपित करता है। लैम्डा के प्रत्येक मान, यानी वो वैल्यू चाहे जीरो हो चाहे नॉन जीरो। मान लीजिए लैम्डा की वैल्यू जीरो है तो ये एस इक्वल टू जीरो है, और एस इक्वल टू जीरो हमेशा SPHERE को रिप्रेजेंट करता है, और नॉन जीरो है तो भी हमने देखा कि ये जो इक्वेशन है वो भी SPHERE को रिप्रेजेंट कर रही है। तो लैम्डा के प्रत्येक मान के लिए जो हमारी समीकरण है तीन, या हम ये कहें S plus lambda P equal to zero, वो SPHERE की इक्वेशन को रिप्रेजेंट कर रही है। तो हमारी कभी भी सर्किल की इक्वेशन देंगे तो मुझसे SPHERE की इक्वेशन लिखेंगे S plus lambda P equal to zero. Lambda के स्थान पे कोई दूसरा कांस्टेंट भी काम में ले सकते हैं, वो अपनी सुविधा पर निर्भर करता है।